Okay, so welcome to the channel of depth of biology. आज का हमारा टॉपिक है quantitative measurement of bacteria growth. मतलब हमें बैक्टीरिया की ग्रोथ की क्वांटिटी मेजर करनी है, चाहे वो लिविंग है चाहे वो डेड है, हमें क्वांटिटी मेजर करनी है बैक्टीरिया ग्रोथ की। ठीक है, तो आ जाओ मेरी फोन की स्क्रीन पे, इस टॉपिक को अपन खत्म करते हैं। अपना नेक्स्ट टॉपिक रहेगा फेस कॉन्ट्रास्ट माइक्रोस्कोपी। ठीक है, तो चलो आ जाओ मेरी फोन की स्क्रीन पे, quantitative measurement of bacteria growth देख लेते हैं। ओके, तो आप आ गए हो मेरी फ़ोन की स्क्रीन पे। अपन चल रहे हैं ड्राइव में, और ड्राइव में आज का टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है quantitative measurement of bacteria growth. मतलब हमें देखना है कि बैक्टीरिया की ग्रोथ कितनी हुई है। ठीक है, तो नोट्स बनाना स्टार्ट कर दो और समझना स्टार्ट कर दो। देखो यहाँ पे मैंने लिखा है after inoculation of bacteria into medium under suitable condition grow at very rapid rate. मतलब अगर हम सुटेबल कंडीशन प्रोवाइड करेंगे बैक्टीरिया को तो वो तो ग्रो करेगा ही सही। ठीक है, तो for calculation of bacteria we do following procedure. एक तो होता है total काउंट, एक होता है वायबल काउंट। ठीक है, अब ये बात ध्यान रखना, जहाँ भी वायबल मतलब आ जाए, वायबल का मतलब क्या होता है, वायबल वर्ड का मतलब क्या होता है, लाइफ, लिविंग। ठीक है, तो total काउंट में तो यार कितने भी हो, जिंदा हो मुर्दे हो, कैसे भी ले आओ ले आओ। ठीक है, total काउंट करना है। और वायबल का मतलब सिर्फ लिविंग बैक्टीरिया को हम काउंट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिखा है measure all bacteria either living और डेड, total तो वही होंगे। ठीक है, और वायबल मतलब सिर्फ living, it measure only living bacteria. ठीक है, which produce colony on suitable medium. ठीक, चलो स्टार्ट करते हैं total काउंट से। पहला हमारा क्या है, total काउंट। तो total काउंट में हम देखेंगे डायरेक्ट मेथड। ठीक है, इस मेथड में क्या होगा, total number of bacteria and its growth is calculated directly by counting the number of colony by using different technique. तो हमें क्या करना है कि नंबर काउंट करने हैं कॉलोनी के डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक से, ताकि हम पता कर सके कितने बैक्टीरिया हैं, उनकी ग्रोथ क्या है और सारे बैक्टीरिया, ठीक है, चाहे वो डेड हो या लिविंग, हमें पता करना है। तो कौन सी मेथड होती है, सबसे पहले देखो यहाँ पे दे रखी है काउंटिंग चैम्बर मेथड। ठीक है, इसमें आपको लेना है हीमोसाइटोमीटर। ये क्या होता है, use for prokaryote and eukaryote. अभी हम देखेंगे हीमोसाइटोमीटर क्या होता है। आपको लेना है एक सैम्पल मीडिया। ठीक है, तो कुछ नहीं करना, आपको हीमोसाइटोमीटर लेना है जो कि प्रोकैरियोट यूकैरियोट में लेते हैं हम। सैंपल मीडिया लेना है और ये हीमोसाइटोमीटर का मैंने यहाँ पे डायग्राम बना रखा है, एक बॉक्स बनाना आप। अब इसके अंदर ऐसे ऐसे लाइनें घिस देना, घिस दोगे ठीक है सर, लगा देंगे लाइनें। अब देखो यहाँ पे क्या है, जब अपन इसको जूम करेंगे तो कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर बनेगी। देखो यहाँ पे बना रखी है मैंने, कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर बनेगी। ठीक है, तो हीमोसाइटोमीटर में ये बात ध्यान रखना, बॉक्स बनानी है, अंदर लाइनें करनी है, और जब इसको आप जूम करोगे तो कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर बनेगी। ठीक है, अब यहाँ देखो मैंने क्या लिखा हुआ है, हर बॉक्स की साइज जो होती है एक नैनोमीटर स्क्वायर होती है। ठीक है, और हर बॉक्स में साठ बैक्टीरिया अप्रोक्स प्रेजेंट होते हैं। तो आपको कैसे पता पड़ेगा कितनी बैक्टीरिया कॉलोनी है, कितने बैक्टीरिया के नंबर है, जितने बॉक्स बनेंगे। एक बॉक्स की साइज़ क्या है, एक नैनोमीटर स्क्वायर, और बैक्टीरिया किसमें मिलते हैं, कितने मिलते हैं, साठ बैक्टीरिया। तो एक बॉक्स की साइज़ है एक नैनोमीटर स्क्वायर और उसमें बैक्टीरिया मिलते हैं साठ। तो आपको पता लग जाएगा कितने बॉक्स बन रहे हैं, कितनी कॉलोनी बन रही है, उस हिसाब से बैक्टीरिया की हमें काउंटिंग पता लग जाएगी। तो ये हो गया हीमोसाइटोमीटर से, ठीक है। देखो यहाँ पे हीमोसाइटोमीटर के नीचे क्या होता है, कवर ग्लास लगा होता है। ये जो मैंने एरो करके बता रखा ना यहाँ पे, ये नीचे एरो, तो ये यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे क्या होता है, ये कवर ग्लास लगा होता है और ये चैम्बर होल्डिंग बैक्टीरिया है। तो आपको नॉर्मल ध्यान रखना है, ज़्यादा कुछ नहीं है। ये डायग्राम ध्यान रख लेना, आप ये भी लिख दोगे हीमोसाइटोमीटर के बारे में तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। और देखो सी क्या है यहाँ पे रिक्वायरमेंट, कॉलोनी काउंटर चैम्बर, ठीक है। तो आपको तो सिर्फ इस पे ध्यान रखना है किस पे, हीमोसाइटोमीटर पे। सैंपल मीडिया का भी कुछ नहीं है, सिर्फ मीडिया ले रखा है अपन ने, अपने को पता लगाना है कितने डिब्बे बन रहे हैं, कितने बॉक्स बन रहे हैं। एक बॉक्स की साइज़ वन नैनोमीटर स्क्वायर है, एक बॉक्स में साठ बैक्टीरिया होते हैं, उससे हमें पता लग जाएगा। ये कवर ग्लास है और ये चैम्बर होल्डिंग बैक्टीरिया है जो कि बैक्टीरिया को होल्ड करेगा। ये कॉलोनी काउंटर चैम्बर है, एंड में काउंट यही करने वाले हैं, ठीक है। अब देखो इसके एडवांटेज क्या है, इजी है, सिंपल है, आराम से कैलकुलेट कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। अपने को पता है कि एक बॉक्स में अप्रोक्स साठ बैक्टीरिया है, आराम से पता लग जाएगा। चार बॉक्स आए तो टू फोर्टी बैक्टीरिया। क्विक मेथड है, इनएक्सपेंसिव है, ज़्यादा खर्चा भी नहीं हो रहा, जोड़ने में का का खर्चा सर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इनएक्सपेंसिव है, क्विक मेथड है, ईजी और सिंपल वे टू कैलकुलेट, ठीक। अगला देखो वायबल काउंट। अब देखो यहाँ पे मैंने पहले ही बता दिया था आपको, वायबल मतलब सिर्फ लिविंग की बात करूँगा मैं, ठीक है। आ जाओ, ये है इसमें सबसे पहले प्लेट काउंट मेथड। कौन सी मेथड? Plate count method. इसमें क्या करना है आपको, कल्चर ऑफ बैक्टीरिया लेना है। ये ले लिया अपन ने कल्चर ऑफ बैक्टीरिया, ठीक है। ये स्टेप वन है आपकी, जिसमें आपको क्या लेना है, कल्चर ऑफ बैक्टीरिया। अब इस कल्चर ऑफ बैक्टीरिया में आपको डालना है पीपेट और एक एक एम एल निकाल निकाल के आपको इसमें डालना है, ठीक है। मान लो यहाँ मैंने चार टेस्ट ट्यूब ले ली है, ये है कल्चर ऑफ बैक्टीरिया, एक पिपेट ली और एक पिपेट से अपन ने क्या करा, एक एक एम एल निकाला और सारी टेस्ट ट्यूब में डाल दिया, ठीक है, डाल दिया। अब यहाँ पे क्या करना है आपको, वन इस टू टेन का रेशियो बनाना है, तो आपको नाइन एम एल डिस्टिल वाटर डालना है। तो कुछ नहीं, कल्चर ऑफ बैक्टीरिया में से आपने एक एक एम एल निकाला और चार टेस्ट ट्यूब में डाल दिया और फिर टेन एम एल बनाना है टोटल, तो नाइन एम एल क्या डाल दिया आपने डिस्टिल वाटर और वन इस टू टेन का रेशियो बन गया, ठीक है। ये हुई स्टेप वन। अब स्टेप टू में क्या करना है आपको, मिक्स करना है कल्चर मीडिया को इन अगर प्लेट बाय रोटेटिंग। मान लो अगर इसकी प्लेट ले ली अपन ने, जैसे मैंने यहाँ बना रखी है, अब इस पर ले ली और मास्टर शेफ की तरह पकड़ पकड़ के घुमाओ, ठीक है। और जैसे ही तुम घुमाओगे क्या होगा, कल्चर मीडिया जो है मिक्स हो जाएगा अगर प्लेट पे, रोटेट कर दो, घुमाते रहो घुमाते रहो, ठीक है। इमेजिन करके देखना। अब क्या करो, उसको इंक्यूबेट करो। क्या करोगे स्टेप थ्री में, उनको इंक्यूबेट करो। और स्टेप फोर में देखो यहाँ पे क्या लिखा है, काउंट प्लेट कंटेनिंग थ्री जीरो। तो थ्री जीरो थर्टी से लेके थ्री हंड्रेड कॉलोनी यहाँ पे फॉर्म होती है। तो आपने कुछ नहीं करा, सबसे पहले आपने क्या करा था, यहाँ पे कल्चर ऑफ बैक्टीरिया लिया, पिपेट से एक एक एम एल लिया टेस्ट ट्यूब में, फिर आपको वन इस टू टेन का रेशियो बनाना था, आपने नाइन एम एल डिस्टिल वाटर डाल दिया। फिर आपको क्या करना है, मिक्स करना है, और मिक्स करने के लिए सर मास्टर शेफ की तरह घुमा देंगे अगर की प्लेट पर कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद क्या करना है आपको स्टेप थ्री में इंक्यूबेटिंग करना है उनको, ठीक है। इंक्यूबेट जैसे ही करोगे आप स्टेप फोर में आपको इस तरह से स्ट्रक्चर बनाना है चार, क्योंकि चार टेस्ट ट्यूब ली थी।
काउंट प्लेट कंटेनिंग यहाँ पे थर्टी टू थ्री हंड्रेड कॉलोनीज, ठीक है। और स्टेप फाइव में कैलकुलेट करना है आपको, calculate number of colonies into dilution of sample, ठीक है। जो भी आपके पास बैक्टीरिया की कॉलोनी आई है उसको आप मल्टीप्लाई कर दो डाइल्यूशन ऑफ सैंपल के साथ, तो आपका रिजल्ट आ जाएगा नंबर ऑफ बैक्टीरिया पर एम एल, ठीक है। तो ये होगी स्टेप फाइव जिसमें आपने कैलकुलेट कर लिया। ये हमने देखा plate count method viable method के अंदर, ठीक है, वायबल काउंट के अंदर, और हमने देखा टोटल काउंट के अंदर डायरेक्ट मेथड, ठीक है। तो टोटल काउंट और वायबल काउंट में इतना सही फर्क है कि टोटल काउंट में हम सब कुछ कैलकुलेट करेंगे, मरे हुए भी जिंदा भी, टोटल काउंट, ठीक है। और वायबल मतलब लाइफ, सिर्फ लिविंग, लिविंग बैक्टीरिया को। तो ये था आपका topic quantitative measurement of bacterial growth, ये आपका खत्म हो चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जिसे इस पीडीएफ की नीड है वो मेरे को डायरेक्ट मैसेज कर देना। मैंने INSTAGRAM और TELEGRAM की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you.